हर तरफ हो रही आलोचना के बाद कैनेडा के अब खोश आने लगे हैं सब्सक्राइब करें इसके जवाद में के प्रधान मंत्री जस्टिन क्याना है कि तो केनेडा जाज के प्रोसेस को फॉलो कर रहा है। इसी कड़ी में जब अमेरिका से कैनेडा के आरोपों पर सबूत मांगा गया तो अमेरिका ने कहा की कैनेडा सरकार के साथ हमारा संवाद और सलाम शोरा जारी है। वहीं भारते विदेश मंत्राले का कहना है कि कैनेडा सरकार को सुरक्षा प्रदान करनी चाहिए कुछ जगाहों पर हमारी अपनी सुरक्षा विवस्ता भी है लेकिन इस पर सार्वजने की रूप से चर्चा करना ठीक नहीं है उधर आम आदमी पाटी का मानना है कि केंदर सरकार को इस मामले में आराम से काम करना चाहिए मैं समाजता हूँ कि सरकार को इस बहुत ही समवेदन शील मामले को पूरी समवेदन शीलता से जो है देखना चाहिए इसके अंदर कोई भी जल्दबाजी या कोई भी गलत कदम जो है नहीं उठाना चाहिए बता दे तनाब बढ़ने के बाद कैनेडा के नागरिकों के लिए भारत ने वीजा सेवाओं को अनिस्चित काल के लिए बंद कर दिया है इतना ही नहीं कैनेडा में खालिस्तानियों ने एलान किया है कि वे 25 सिस्टमबर को एक रैली निकालेंगे और वे भारती दूतावास के बाहर प्रदर्शन भी करेंगे बता दे खालिस्तानी नेता हर्दीट सिंग नजर की हत्या का आरोप भारत पर मंडरने के बाद कैनेडा और भारत के रिष्टों के बीच में तनाब बढ़ गया है कैनेडा के प्रधान मंतरी जस्टिन ट्रोडो ने हाल ही में कहा था कि कैनेडा ही नागरी खरदीप सिंग नजर की हत्या में भारत के एजेंट का हाथ हो सकता है इन आरोपों का भारत ने कड़े शब्दों में निंदा की और इने खारिज भी किया